अस्सलाम friends, welcome back to top smarties drama serial Nijaat. Shahzain ने जिस टेंडर के लिए दिन रात मेहनत की थी कि इब्राहिम साहिब के सामने वो जीत जाए, उनकी कंपनी को हरा दे, वो टेंडर भी तो इन्हें ना मिल सका। ऐसे में शाहजैन को बहुत गुस्सा आता है कि आज अपने बाप की वजह से वो फिर से हार गया, इसीलिए तो उसे जॉब से भी फायर कर दिया गया। अब जॉब से निकलते हुए वो कामरान भाई को देखता है तो कहने लगा, बाबा ने अच्छा नहीं किया, वो मुझे तोड़ना चाहते हैं ना, उनसे कह देना मेरी जॉब चली गई, लेकिन टूटा मैं फिर भी नहीं, मैं फिर हिम्मत करूंगा, उनके सामने मैं खड़ा होकर दिखाऊंगा। कामरान शाहजैन को ठंडा करने की कोशिश करता रहा, उसे पकड़ने की कोशिश करता है, लेकिन शाहजैन इतना गुस्से में है कि फ़ौरन से पहले ऑफिस से बाहर निकल जाता है। रिक्शे में बैठकर वो घर गया तो अब उसे बहुत ही गुस्सा है, चीज़ों को तोड़ने फोड़ने भी लगा। मिनाहिल से भी अच्छे से बात नहीं करता। ऐसे में जब फरियाल उसे नजर आए, सोने पे सुहागा, उसे तो मारने पीटने को आता है, क्योंकि उसे लगता है कि सारा कसूर फरियाल का है। दूसरी तरफ इब्राहिम साहिब जब घर गए तो कामरान और उसकी बीवी कहने लगी कि आपने शाहजैन के साथ अच्छा नहीं किया, क्या ही अच्छा होता ये टेंडर उसे मिल जाता ताकि उसकी प्रमोशन भी हो जाती और नौकरी भी बच जाती। लेकिन ऐसे में इब्राहिम साहिब बताने लगे कि अभी उसे और मेहनत की ज़रूरत है, उसे अपनी अना, अपना गुस्सा ख़त्म करना होगा, फिर वो हर मैदान में आगे जा सकता है। लेकिन शाहजैन के साथ वो मिलना भी चाहते हैं, इसलिए शाहजैन के पास जाकर उसे समझाने की कोशिश भी करना चाहते हैं। लेकिन जैसे ही वो शाहजैन के घर जाते हैं तो शाहजैन पहले ही फरियाल पर भड़क रहा था, हाथ से पकड़कर उसे बाहर निकाल रहा था। ऐसे में उसने धक्का दिया कि फरियाल दरवाजे के पास जाकर गिरने ही वाली थी कि इब्राहिम साहिब ने आगे बढ़कर उसे जल्दी से संभाल लिया कि वो गिरते गिरते बची। ऐसे में इब्राहिम साहिब को बहुत गुस्सा आया, फरियाल पर गुस्सा करते हुए कहने लगे, तुम्हें कितनी बार कहा है कि इस आदमी से अपनी जान छुड़वा लो, तुम आ जाओ मेरे पास, तुम क्यों नहीं सुनती मेरी बात? आज मैं तुम्हें हुक्मन कहता हूँ, तुम्हारा बाप हूँ मैं, चलो मेरे साथ, तुम्हें यहाँ छोड़कर तो अब मैं हरगिज़ नहीं जाऊँगा। ऐसा समझो तुम बेवा हो गई, तुम्हारा शोहर मर गया और तुमने अब इद्दत पूरी करनी है, इद्दत के दिन तुम मेरे घर में गुजारोगे, उसके बाद मैं सोचूंगा कि तुम्हारी ज़िंदगी के साथ मैंने क्या करना है। अब के बाद तुम्हें लाइफ पार्टनर बहुत अच्छा ढूंढ कर दूंगा। अब फरियाल इब्राहिम साहिब ने जो हुक्म दिया उसे टाल ना सकी, क्योंकि उसके बाप की जगह पर है, इसलिए सब कुछ छोड़ छाड़ कर वो इब्राहिम साहिब के साथ उनके घर चली जाती है। जाकर भी बहुत बेचैन है कि शाहजैन का तो मिनाहिल ख्याल रखती ही नहीं, उसका खाना पीना, उसकी बाकी ज़रूरतें कैसी पूरी होंगी। लेकिन इब्राहिम साहिब उसे कहने लगे कि तुम्हें फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि तुम्हें मैं यहाँ पर लेकर जो आया हूँ बहुत जल्द शाहजैन से तुम्हें तलाक लेकर दूंगा, इसलिए तुम चुपचाप अब यहीं पर रहोगी, वापस जाने के बारे में तो सोचोगी भी नहीं।
अब फरियाल इब्राहिम साहिब को बार बार कुछ नहीं कह सकती, इसलिए ना चाहते हुए भी उनका फैसला मानने को तैयार है। दूसरी तरफ जब फरियाल घर से गई तो शाहजैन भी पागल सा हो गया। रात को खड़ा चीखने लगा, चिल्लाने लगा, वो बेवा हो चुकी है। मेरे बाप ने कहा कि वो अपनी इद्दत पूरी करेगी, यानी कि उनका अपना बेटा उन्होंने मार दिया और बहू की इद्दत पूरी करवा रहे हैं। हाँ पागल हूँ मैं, मर चुका हूँ मैं, बेवा हो चुकी है वो। अब तो पागलों की सी बातें करने लगा शाहजैन कि मिनाहिल भी चिढ़ने लगी है। ऐसे में सुबह उठकर भी शाहजैन बाहर निकल जाता है। मिनाहिल कॉल्स करती रही, लेकिन शाहजैन ने कोई कॉल अटेंड ही नहीं की, जिसकी वजह से मिनाहिल को भी बहुत गुस्सा आ जाता है। लेकिन अब अगले ही दिन शाहजैन को भी इब्राहिम साहिब ने फ़ोन करवा दिया कि वो फरियाल की तलाक चाहते हैं, जिस पर शाहजैन को बहुत गुस्सा आया। गुस्से से फ़ोन बंद कर दिया और चीखने लगा, उसे नहीं छोड़ूंगा मैं, उसे तलाक नहीं दूंगा। मेरा बाप जो चाहता है वो तो मैं हरगिज़ नहीं करूंगा, क़यामत तक भी मैं उस औरत को तलाक नहीं दूंगा। अब शाहजैन का यही फैसला कि वो फरियाल को तलाक नहीं देगा, मिनाहिल को बहुत बुरा लगेगा, क्योंकि वो तो यही चाहती है कि फरियाल नामी कांटा उनकी ज़िंदगियों से निकल जाए और वो शाहजैन को लेकर यूएसए में सेट हो जाए। लेकिन शाहजैन मिनाहिल के किसी भी इरादे में उसे कामयाब नहीं होने देगा, क्योंकि उसे लगता है ये जंग उसकी इब्राहिम साहिब के साथ है और वो इब्राहिम साहिब को हराना चाहता है। इसलिए ना तो वो घर वापस जाना चाहता है, ना मिनाहिल को छोड़ना चाहता है और ना ही फरियाल को तलाक देगा।